नमस्कार दोस्तो मैं रुविंदर आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ हमारे यूटूब चैनल इंडियन रोजगार में इस वीडियो में आपको एंसें इस्ट्री यानि प्राचिन इस्ट्री के कुछ अती मैतोपुन क्वेस्टिन करवाने वाला हूँ जोकि सभी कंप्रिट और मामलपुरम स्थित शोर मंदिर के बीच मिलक बسCan में से कोण सी एक समानता है तो यहाँ पर चार उप्शन आपके पास गेवन है दोस्तो आपको correct answer बताना है मैं direct आपको correct answer बताऊंगा तो यहाँ पर जो इन दोनों में समानता है वो है दोस्तो कि दोनों ही जो है ठोस च पर अवस्तित है तो आप सभी को पता है दोस्तो हडपा जो है वो रावी नदी के टट पर अवस्तित है रावी नदी जो इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा अगला स्वाले दोस्तो आरियों को एक जाती कहने वाला यूरेपियन कौन था आरियों को एक जाती कहने वाला किस दरव का प्रियोग जो है हडपा कालिन, मुध्राओं के निर्मान में मुखेतोर पर किया जाता था चार एप्षन आपके पांस जो जाएगा सभी को पता है टैरा कोटा अगला सवाल है दोस्तो वेद का साब्धिक अर्थ है वेद सब्द का अर्थ आपको बताना है तो वेद सब्द का अर्थ है दोस्तो ग्यान, नोलिज, ग्यान जो इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा अगला स्वाल दोस्तो देवी माता की पुजा संबंदित थी यह आपको बताना है तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि सिंदु गाटी सब बिता के लोग जो है देवी माता की पुजा करते थे अगला स्वाले दोस्तों परसिद गायतरी मंतर कहां से लिया गया है तो आप सभी को पता है दोस्तों कि जो गायतरी मंतर है वो सबसे पुराने वेद रिग वेद से लिया गया है option C जो है इसका correct answer हो जाएगा अगला स्वाले दोस्तों निमी लिखत में से कौन सा अन मनुष्य दोआरा सबसे पहले प्रियोग होने वालों में से था चार option आपके पास है दोस्तों correct option हो जाएगा जो जो है मनुष्य ने सबसे पहले अन के तोर पर प्रियोग किया था जो यव अगला स्वाल है दोस्तो बोरो बुदूर किसका स्थल है तो यहाँ पर करेक्ट अंसर आपको बताना है दोस्तो और जो करेक्ट अंसर हो जाएगा बोरो बुदूर जावा में आठवी स्ताब्दी इस्वी में रिर्मित एक वृत सतूप है जावा में आठवी स्ताब्दी में आठवी स्टाबदी इस वी में रिल्मित एक वृत स्तूप है कौन दोस्तो बोरो बुदूर अगला स्वाल है दोस्तो बारत्य परतीक पर उत्कीण सत्यमे उजते लिया गया है यह question दोस्तों काफी ज़्यादा competitive exam में repeat हो रहा है और काफी important question है बारत्य परतिक पर उत्ते इन सत्यमेव जाते लिया गया है तो यहाँ पर आप सभी को पता है दोस्तों मुंडक उपनिशेद से जो है यह लिया गया है देवनागरी में लिखित सत्यमेव जाते अगला स्वाल दोस्तों बारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना सहर था तो इसका correct answer हो जाएगा दोस्तों हडपा और अभी मैंने बता था कि हडपा किस नदिगे किनारे पर स्थित है रावी नदिगेट पर स्थित है अगला स्वाल है दोस्तों प्रारमबिक बारत में अगर हार क्या तो इसका correct answer आपको बताना है तो ये दोस्तों ब्रामबनों को आयुक्त गाव या भूमी का नाम था अगरहार ब्रामबनों को नियुक्त गाव या फिर भूमी का को जो है अगरहार कहते थे अगला स्वाल है दोस्तों निमिलिक्त में से किस पुरा पुरा तवाग्य ने पूर दित्त सती में कागज बनाने की किस ने खूजी चार आपने है यह कंपेटर 9 में आ चुका है हाली में दोस्तों पूछा गया था कि कागज के कुछ गया था睡ulous है इसने की तो चीनियों ने या फिर चीन देश में जो है इसकी समसे पहले खोज हुई थी अगला स्वाल दोस्तो गुप्त यूग का परवर्तक कौन था गुप्त यूग का परवर्तक कौन था तो गुप्त यूग का परवर्तक दोस्तो शिरी गुप्त थे शिरी गुप्त अग अगला स्वाल है दोस्तो पंतजली कौन थे पंतजली कौन थे तो आप सभी को पता है दोस्तो पंतजली महरसी पंतजली कौन थे पानेनी के संस्कृत व्याकरन का टिकाकार पानेनी के संस्कृत व्याकरन का टिकाकार पंतजली अगला स्वाल है दोस्तो निमिलिक्त में से कौन मौरिय वंस का अंग नहीं था निमिलिक्त में से कौन मौरिय वंस का अंग नहीं था तो यहाँ पर आप सभी को पता दोस्तो इन में से जो करेक्ट अंसर हो जाएगा ये तीनों ही जो है मौरिय वंस के अंग थे और इन में से कोई नहीं जो है इसका सहित्तर हो जाएगा तो option number D जो है इसका सहित्तर हो जाएगा क्योंकि उपरवाले तीनों ही जो है मौरियवंज़ से संबन्दित थे अगला स्वाल है दोस्तो सिंदू गार्टी सब बता के सैरो की गलिया थी कैसी ये question दोस्तों आप का इंडियन नेवी में पुचा जा चुरा है कि सिन्दोगाटी निवासी थे हडपा के निवासी कैसे थे ग्रामीन थे शेरी थे खाना बदोश थे या फिर जन जाती है थे तो यहाँ पर इसका जो करेक्ट अंसर है दोस्तो वो जाएगा शेरी अगला स्वाल दोस्तो बाहरत में वन ववस्ता किस लिए बनाए गई थी तो व्यवसाइक सरमविवाजन के लिए बाहरत में वन ववस्ता का निर्मान किया गया था अगला स्वाल है दोस्तो संगम युग में संगम सब्द का क्या आर्थ है तो इसका जो करेक्टन सर है दोस्तो वो है कव्यों की सबा संगम युग में दोस्तो संगम सब्द से अभी पराय है कव्यों की सबा से लास्ट कोईशन हमारे पास आता है दोस्तो निमिलिक्त में से किस विदूसी ने वाद विवाद में अजय याग वलक को चुनोती दी थी तो इसका जो correct answer है दोस्तो वो है गारगी वो है गारगी गारगी ने जो है गारगू ने जो वाज विवाद में अजे यागवल को चुनोती दी थी तो ये इसका correct answer हो जाएगा उप्शनी गारगी तो दोस्तो ये कुछ बहुती मैतोपून question थे जो कि आपके प्राचिन इतिहा में question आएगा तो आप पांचो पके पांचो पार्ट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रोजाना आपको एक वीडियो मिलेगी जिसमें मैं आपको most important questions करवाँगा तो जुरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके के गंटिका इकन दबा लेजे ताकि जैसे ही मैं वीडियो अप्लोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और पांच पार्ट में मैं आपको ancient history और प्राचेन history के मैं तो पुन सवाल करवा दूँगा मिलते हैं दोस्तों आपको अगली वीडियो में बने रही है हमारे साथ इंडिन रोजगार पर और इस वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना बूलिएगा जै हिंद जै भारत